आज बनाएँगे कच्चे केले के कोफ्ते। तो इसके लिए केले ले लेंगे। तो मैंने पाँच केले लिए हैं और पहले इनको धो लिया है और फिर इन्हें छील लेंगे। तो चाकू से इस तरह से छील लें आप केलों को और एक बर्तन में पानी रख लें जिससे कि आप उसमें तुरंत डाल दें। अगर आप ऐसे ही रख देंगे तो ये केले क्या है, काले हो जाते हैं। तुरंत पानी में डालें इन्हें इस तरह से। अब इनको ग्रेट कर लेंगे तो मोटे वाले ग्रेटर से आप ग्रेट कर लें और फिर इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो हम हरी मिर्ची डालेंगे कटी हुई, थोड़ी सी अदरक डाली है, हरा धनिया डालेंगे इसमें और फिर डालेंगे इसमें चार चम्मच बेसन, नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा सब डाल के मसाले और फिर इनको मिक्स करेंगे। एक चम्मच जितना घी डाल लेंगे इसमें, जिससे कि कोफ्ते हमारे अच्छे सॉफ्ट बने। तो मैंने एक चम्मच जितना घी डाला है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर बेसन थोड़ा कम लगे तो एक चम्मच आप बेसन और मिला लें और फिर इसे ज़्यादा टाइट ना लगा के सॉफ्ट लगाएँगे।
और ऑयल को अच्छा गरम कर लेंगे और फिर इसे जब हम गोल गोल इस तरह से डालेंगे, मीडियम साइज़ के डालें, ज़्यादा बड़े ना डालें। और फिर इसके बाद हम इसकी फ्लेम लो कर देंगे, गैस की फ्लेम, ताकि वो अंदर तक देखिए अच्छे से सिक सके और ऑयल बिल्कुल भी नहीं भरेगा। और इनको हम दोनों साइड से, चारों साइड से मतलब अच्छे से तल के, अलट पलट के अच्छे से तल के निकाल लेंगे। और फिर इसका ऑयल सारा निकाल देंगे। थोड़ा सा ऑयल रखेंगे, उसमें जीरा डालेंगे, करी तेज़ पत्ता डालेंगे। और फिर मैंने दो प्याज, थोड़ा सा गार्लिक और जिंजर को पीस लिया था, वो डाल देंगे इसमें। जब हमारी प्याज भुन जाएगी, थोड़ी हल्दी पाउडर डाल देंगे इसमें और डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। मसाले भुन जाएँगे तो टमाटर डाल देंगे इसमें। तो दो टमाटर का मैंने पेस्ट बनाया है, इसको भी हम भून लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँ और इसको भूनते जाएँ। मसाला अच्छे से भूनना चाहिए जिससे कि ग्रेवी भी आपकी बहुत अच्छी बनेगी। हमने इसमें कोई काजू नहीं डाला है, कोई इसमें बीज नहीं डाले हैं, कोई मलाई क्रीम नहीं डाली है। और इसमें टेस्ट के हिसाब से आप नमक ऐड कर दें और थोड़ी देर ढक दें। ग्रेवी अच्छे से पकनी चाहिए, मसाला हमारा एकदम भुनना चाहिए। देखिए कलर बहुत अच्छा आया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे जिससे कि जो कोफ्ते हैं वो पानी सोख करते हैं, थोड़ा सा सोख लेते हैं, इसलिए मैंने करीब ढाई कप जितना इसमें पानी डाला है। और वो ग्रेवी उबल उबल के करीब पाँच मिनट उसे उबलने दें। हमने आटा लगा लिया है इतनी देर में और ग्रेवी काफ़ी अच्छी उबल गई है। अब इसमें कोफ्ते डाल देंगे। तो कोफ्तों को डाल दें और फिर एकदम सिम पे करके गैस को और करीब दो तीन मिनट के लिए इनको कवर करके ढक के छोड़ दें आप इसे। तो एकदम मैंने आधा चम्मच इसमें गरम मसाला डाल दिया है और अब इसे ढक के छोड़ देंगे। तो मिक्स कर दें और ताकि जो कोफ्तों में अच्छे से ग्रेवी भर जाए। थोड़ी सी डाल रही हूँ मैं कसूरी मेथी तो हथेलियों से घिस के डाल दें और उसके रेशों को हटा दें। ऊपर से डाल दें आप हरा धनिया काट के और कोफ्ता करी एकदम तैयार है। तो ये केले के कोफ्ते बहुत टेस्टी और बनते हैं, आप ज़रूर इन्हें बनाइए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और इसे चावल के साथ या चपाती के साथ आप इंजॉय कीजिए। फिर मिलते हैं ऐसे ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you.